नमस्कार मैं हूँ सलामत अलिया और आप देख रहे हैं DRV News डर कोरोना का इतना भयावा है कि लोग अब हर मुमकिन कोशिश कर रहे है कि इससे बचा जा सके हाला कि कुछ लोग अब ही है जो ये समझ रहे है कि कोरोना जैसी बिमारी नहीं है और उससे डरने के अब शक्ता नहीं है लेकिन जो बिमारी है वो किसी को भी हो सकती है जो लोग इस तरह की मानसिक्ता रख रहे है उनसे गुजारिश है कि वे एक बार अस्पताल का दोरा जरूर करें ताकि उन्हें समझ में आए कि कोरोना कैसी बिमारी है और उससे क्या क्या नुकसान और क्या क्या तकलीफे हो सकती है कुरोना ने पुरे देश कोई नहीं बलकि पुरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है इसी बीच हेल्थ इंशुरेंस के दिबात की जाए तो लोग अब हेल्थ इंशुरेंस की ओर रुख कर रहे है कुरोना के बढ़ते महामारी को देखते हुए लोग अब health insurance निकालते दिखाई दे रहे है coronavirus से देश में दहशत है इस बिमारी के डर में पिछले एक साल में अधिक से अधिक लोग health insurance policy ले रहे है insurance field में पिछले करीब धाई दशक से काम कर रहे कई जो agent है उन्होंने बताया है कि लगातार पिछले 12 से 13 महीने में करीब 25 प्रतिशत जादा लोगोंने पिछले कई सालों के तुलना में medical insurance करवाया है लगातार जो मामले बढ़ रहे है डर भी बढ़ रहा है और उसी को लेकर लोग अपने और अपने परिवार को लेकर चिंतित रहते है जिसकी वजह से अब वे लोग health insurance की और रुख करते दिखाई दे रहे है इस ख़बर आपको कैसे लगी हमें comment कर जरूर बताईएगा साथ इस वीडियो को like और share करना ना भूलिएगा इसके अलावा हमारे चैनल DRV News को subscribe जरूर करिएगा